आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now So this question says write the position vector of a point dividing the line segment joining point A and B with position vector, A vector and B vector externally in the ratio of 1 is to 4 जहां पर हमको A vector दे रखा है this and B vector यह दे रखा है और यह दोनों A और B point के position vectors है ओके तो इसको मैं एक figure मैं देखता हूँ देखिए एक point A है जिसका position vector है A vector A vector मुझे दे रखा यह एक और point है हमारे पास वो B point है उसका position vector है B vector यह भी मुझे आपर दे रखा है ओके तो अगर मैं इसको मैं जॉइन करता हूँ दोनों लाइन को यह एक line segment है A B एक line segment है ठीक थोड़ा इसको extend कर देता हूँ यह A B जो है line segment हो गया हमारी तो externally का मतलब क्या हो है यह A B तो line segment हो गई इसको externally divide कर रहा है मतलब A B के बीच में कहीं divide नहीं कर रहा है इसको point कहीं externally divide कर रहा है यह अगर मैं एक और line यह पर draw करूँ इस तरीके से के let's see यह मैंने एक line draw की यहां पर है तो वह point जो है let's say उस point को मैं C मान लेता हूँ तो let's see यह point है यह C point है और यह A B को externally divide कर था externally divide का मतलब है कि मान लिजीए यह इसको M is to N में divide करता है तो यहां से लेकर यहां तक की distance होगी वह M होगी और यहां से लेकर यहां तक की distance जो होगी की मतलब इस point तक की वो कितनी हो जाएगी N हाना so यह हम यहां तक की बात कर रहा है यहां तक की not this okay यह N हो जाएगा so इसका मतलब क्या हुआ कि C point externally इस line segment को M is to N में divide कर रहा है तो यहां से directly में C के coordinate निकालना जाता हूं कैसे निकालता है जिस M लेते हैं पहले M के साथ B vector लेते है then minus N के साथ A vector divided by M minus N पंड़र यह है कि जैसे M लिया मैं यहां पर तो M देखिए इस C से touch हो गई लेकिन वो A को touch कर रहा है तो M के साथ में वो vector multiply करूंगा जो इसको इसके इ है तो इसलिए यहां पर ले लिए ऐसी जब मैं N लोगा तो N यहां से start होगा यहां तक जा रहा है B तक जा रहा है तो A touch नहीं हो रहा है तो यहां पर इसलिए A ले लिया तो यहाद करने एक तरीका ही है तो यह स्थीके पोरिशन वेक्टर इस formula से मुझे मिल जाएगा है तो और B, B हमारा यह है तो minus I cap plus J cap plus K cap इसमें 1 multiply कर दिया तो सेम रह जाएगा minus N into A cap, N की value 4 है और A की value यह है इसमें हम 4 multiply करेंगे जब मैं 4 multiply करेंगे मैं minus के साथ तो यह 3 sign plus में है तो 3 sign minus में हो जाएगे और 4 हर उस से multiply हो जाएगा that is 8 I cap minus 12 J cap minus 4 into 4 16, 16 K cap और divided by M minus N M minus N कितना हो जाएगा 1 minus 4 that is minus 3 है ना अब उपर जो है देखिए सारे I cap J cap वाले और K cap वाले separately आप add कर दीजे तो यह मिल जाएगा minus 9 I cap minus 11 J cap minus 15 K cap divided by minus 3 अब यह minus और minus 3 plus में हो जाएगे और इस 3 से सब को divide कर दिजे तो यह मिल जाएगा 3 I cap plus 11 by 3 J cap plus 5 5 K cap तो जो required point हा हमारा उसका portion vector हमारा यह हो जाएगा so this is the answer Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8 400 400 400 पर